दोस्तों, मॉकपोल यानी कि दिखावटी मतदान क्या है, आइए दोस्तों इस वीडियो में देखते हैं। दोस्तों, मॉकपोल को विधिक दर्जा दिया गया है। प्रत्येक मतदान केंद्र पर मॉकपोल करना ही है, इसलिए मतदान दल इसे हल्के में न लें। मॉकपोल के क्रम में कम से कम 50 मत डाले ही जाने हैं। यदि प्रत्याशियों की संख्या अधिक हो तब भी नोटा सहित सभी प्रत्याशियों को कम से कम एक मत दिया ही जाएगा। मॉकपोल में मतदान अभिकर्ताओं से मतदान करवाएं। यदि कोई बटन नहीं दबाया जा रहा है तो मतदान दल के अधिकारी भी उन्हें दबाकर सुनिश्चित करें कि सभी बटन कम से कम एक बार तो दबाए ही गए हैं। ध्यान रहे कि मॉकपोल के समय कम से कम दो अभ्यर्थियों के मतदान अभिकर्ताओं की उपस्थिति जरूरी है, इसलिए प्रक्रिया शुरू करने से पहले 15 मिनट तक प्रतीक्षा करनी चाहिए। यह कतई जरूरी नहीं है कि सभी अभ्यर्थियों को समान मत डाले जाएं, न ही यह वांछित है कि किसी विशेष क्रम में ही मत रिकॉर्ड किए जाएं। मॉकपोल शुरू करने से पहले वहां मौजूद अभिकर्ताओं को टोटल बटन दबाकर दिखा दें कि मशीन में पहले से कोई मत नहीं है। यदि कोई मत हो तो उसे क्लियर कर दें। मतदान करवाएं और ज़रूरत पड़ने पर खुद भी डालें। डाले गए मतों की संख्या प्रत्याशियों के नाम अथवा उनके क्रमांक के आधार पर नोट करते चलें। कम से कम 50 मत इस प्रकार डाले जाएं कि नोटा सहित सभी अभ्यर्थियों के खुले बटन कम से कम एक बार अवश्य दबाए जाएं। पीठासीन अधिकारी सभी अभ्यर्थियों के बटन दबाए जाने की गिनती नोट करेंगे। इस प्रकार कम से कम 50 मत देने के बाद ईवीएम का क्लोज बटन दबाएं। सभी मौजूद लोगों को टोटल बटन दबाकर डाले गए कुल मतों की संख्या दिखाएं और नोट करने को कहें। फिर रिजल्ट बटन दबाकर परिणाम देखें और अभिकर्ताओं को भी दिखाएं। वीवीपैट की बैटरी का पावर स्टेटस देख लें, कम होने पर सेक्टर अधिकारी को सूचित करें। वीवीपैट में गिरी सात सेल्फ पर्चियों को अलग करके बाकी बची पर्चियों की गणना करें और अभिकर्ताओं को दिखाएं। स्वयं द्वारा नोट किए गए आंकड़े से भी मिलान करवाएं। यदि कोई अंतर आता है तो तत्काल सेक्टर ऑफिसर के माध्यम से आरओ को सूचना दें। सब सही होने पर वीवीपैट से निकली पर्चियों पर पीछे की ओर मॉक पोल स्लिप की सील पर्चियों पर लगाएंगे। ईवीएम का सारा डाटा क्लियर कर दें। वीवीपैट की सभी पर्चियों को काले लिफाफे में डालकर सुरक्षित रखें। इस काले लिफाफे को गुलाबी कागज़ की पट्टी से इस प्रकार सील किया जाएगा कि इस पट्टी को क्षतिग्रस्त किए बिना लिफाफे को खोला न जा सके। पीठासीन अधिकारी इस गुलाबी पट्टी पर अपने हस्ताक्षर करेंगे और सभी अभिकर्ता भी इस पर हस्ताक्षर कर सकेंगे। सब कुछ सही होने पर मॉक पोल का घोषणा पत्र तैयार कर लें। मॉक पोल के प्रमाण पत्र में यह उल्लेख करना है कि कंट्रोल यूनिट का आरटीसी रियल टाइम क्लॉक भारतीय मानक समय से कितना आगे या पीछे है। अब आप ईवीएम सील करने के लिए तैयार हैं।